आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आपका UPSC यानी कि सिविल सर्विस, ias हो, या फिर आप देखिए स्टेट PCS होते रहते हैं, या आपके वनडे एग्जाम होते रहते हैं सेंट्रल लेवल पर भी और आपके स्टेट लेवल पर भी, इनके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चन पेपर उठा के आप लोग देखिए। आपके एग्जाम में हर साल जो महत्वपूर्ण संस्थाएं हैं, जो महत्वपूर्ण संगठन हैं, चाहे वो आपके राष्ट्रीय स्तर के हों या अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हों, इनसे हर साल क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, उसी में सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी, तो उन्हें जाकर आप लोग देख सकते हैं। आज की इस क्लास में हम लोग नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में बात करेंगे, CAG के बारे में, CAG के बारे में बात करेंगे। अगर इस संस्था से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे तो आप लोग इस क्लास को देखने के बाद उनके आंसर बहुत बेहतर तरीके से दे पाएंगे। और आप देखेंगे इसके बारे में सबसे पहले तो आप लोग जो भीमराव अंबेडकर साहब, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब, जो हमारे देश के पहले कानून मंत्री थे और जिन्हें आप लोग संविधान का जनक भी कहते हैं, इन्होंने CAG के बारे में क्या कहा था इसे आप लोग देख लीजिए। और याद रखिए, अगर आप लोग आंसर राइटिंग कर रहे हैं, कहीं निबंध लिख रहे हैं, वहां सी CAG यानी कि भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के बारे में कुछ लिखना है तो आप लोग डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब की ये शब्द भी वहां लिख सकते हैं। भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक संभवतः भारत के संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी है। वह एक ऐसा व्यक्ति है जो यह देखता है कि संसद द्वारा अनुमन्य खर्चों की सीमा से अधिक धन खर्च ना होने पाए या फिर संसद द्वारा विनियोग अधिनियम में निर्धारित मदों पर ही धन खर्च किया जाए। यानी कि कहने का मतलब यह है कि जिस काम के लिए खर्च करना है वो धन उसी पर हो रहा है या नहीं हो रहा है, कहीं ज्यादा तो नहीं हो रहा है। ये सब काम कौन करता है? भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक इसकी देखरेख करता है। भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक भारत के संविधान के तहत एक स्वतंत्र प्राधिकरण है और यह भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा विभाग का प्रमुख और सार्वजनिक क्षेत्र का प्रमुख संरक्षक भी है। और इस संस्था के माध्यम से संसद और राज्य विधानसभाओं के लिए सरकार और अन्य सार्वजनिक प्राधिकरण की जवाबदेही सुनिश्चित की जाती है और यह जानकारी जनसाधारण को दी जाती है। एक संवैधानिक संस्था है और संवैधानिक संस्था कहने का मतलब होता है कि संविधान के किसी अनुच्छेद में उसका उल्लेख किया गया, उसकी स्थापना की बात की गई है। अगर हम लोग इसके इतिहास की बात करें तो आप देखिए, महालेखाकार कार्यालय का वर्ष उन्नीस सौ अंठावन, अठारह सौ अंठावन में स्थापित हुआ था।
महालेखाकार का कार्यालय वर्ष अठारह में स्थापित हुआ था। और ठीक उसी वर्ष जब अंग्रेजों ने ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत का प्रशासनिक नियंत्रण अपने हाथों में लिया था, उसी समय इसकी स्थापना हुई थी। फिर आप देखेंगे 1860 में सर एडवर्ड डेमंड को पहले auditor general के रूप में नियुक्त किया गया था। ये नाम आप लोग याद रखिएगा। इसके कुछ समय बाद भारत की महालेखा परीक्षक को भारत सरकार का लेखा परीक्षक और महालेखाकार कहा जाने लगा था। फिर आप देखेंगे 1866 में इस पद का नाम बदलकर नियंत्रक महालेखा परीक्षक कर दिया गया और अठारह सौ चौरासी में इसे भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के रूप में फिर से नामित किया गया। फिर आप देखें भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत महालेखा परीक्षक को सरकारी नियंत्रण से मुक्त कर दिया गया, क्योंकि इस पद को वैधानिक दर्जा दिया गया था। फिर आप देखें भारत सरकार अधिनियम 1935 ने संघीय ढांचे में प्रांतीय लेखा परीक्षकों के लिए प्रावधान करके महालेखा परीक्षक के पद को और शक्ति दी, यानी कि और अधिकार दे दिए। और इस अधिनियम में नियुक्ति और सेवा प्रक्रियाओं का भी उल्लेख था। भारत के महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों का संक्षिप्त विवरण भी है। फिर आप देखें 1936 में लेखा और लेखा परीक्षा आदेश ने महालेखा परीक्षक के उत्तरदायित्वों और लेखा परीक्षा कार्यों का प्रावधान किया। फिर आप देखेंगे यह व्यवस्था उन्नीस सौ सैंतालीस तक अपरिवर्तित रही और स्वतंत्रता यानी कि आजादी के बाद भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 में भारत के राष्ट्रपति द्वारा एक नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किए जाने का प्रावधान किया गया। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमें आजादी मिली थी। क्या मिली थी? आजादी मिली थी। और एक बात और याद रखिएगा यहाँ, जब आजाद हुए उससे पहले उस समय कौन था इसका आप देखेंगे CAG कौन था, ये भी आप लोगों को याद रखना है। और पहले भारतीय के बारे में याद रखना है कि पहला भारतीय कौन था। तो आप देखिए सर बर्टेई स्टैग थे पहले, जब आप देखें जब आजादी मिल रही थी, ये थे कौन? CAG. 1945 से 1948 तक रहे। और पहले अगर भारतीय की बात करें हम लोग तो भी नरहरि राव थे, भी नरहरि राव, ये 1948 से उन्नीस सौ चौवन तक इस पद पर रहे थे। फिर आप देखें उन्नीस सौ अंठावन में CAG के क्षेत्राधिकार में जम्मू और कश्मीर को शामिल किया गया था। अब तो वैसे भी आप देखते हैं कि 370 35 से हटा दिया गया, जम्मू कश्मीर को दो भागों में लद्दाख और जम्मू कश्मीर में बांट दिया गया, दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं। अब आप देखिए बाकी राज्यों में जो प्रावधान लागू होते थे वो अब जम्मू कश्मीर में भी आपकी पूरी तरह से लागू होंगे। फिर आप देखेंगे कि 1971 में केंद्र सरकार ने नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कर्तव्य शक्तियाँ और सेवा की शर्तें अधिनियम 1971 लागू किया।
अधिनियम ने CAG को केंद्र और राज्य सरकारों के लिए लेखांकन और लेखा परीक्षक दोनों की ज़िम्मेदारी दी। फिर आप देखें 1976 में CAG को लेखांकन के कार्यों से मुक्त कर दिया गया था। अगर हम लोग ब्रिटेन से तुलना करें अपने CAG की तो भारत का CAG केवल महालेखा परीक्षक की भूमिका निभाता है, नियंत्रक महालेखा कार्य की नहीं, जबकि ब्रिटेन में महालेखा परीक्षक के साथ साथ इसमें नियंत्रक महालेखा कार्य की शक्ति भी निहित होती है। भारत में CAG पैसा खर्च होने के बाद खातों का लेखा जोखा करता है, यानी कि इसकी आलोचना भी यही करके कही जाती है कि जब आप देखिए वो कहते हैं, कहावत है ना कि जब जब चिड़िया चुग गई खेत तो फिर रखाए क्या होते, यानी कि पैसा खर्च होने के बाद ही ये क्या करता है, लेखा जोखा देखता है, यानी पोस्ट फैक्टो। जबकि यूके में आप देखें CAG की मंजूरी के बिना सरकारी खजाने से कोई पैसा नहीं निकाला जा सकता है। भारत में CAG संसद का सदस्य नहीं होता है, जबकि ब्रिटेन में CAG हाउस ऑफ कॉमन्स का सदस्य होता है। ये अगर ब्रिटेन से तुलना करनी आ जाए तो इन्हें भी आप लोग पॉइंटों को याद रख सकते हैं। अगर हम लोग CAG की संवैधानिक प्रावधान की बात करें तो CAG की नियुक्ति, शपथ और सेवा की शर्तों से संबंधित आर्टिकल आपका 148 है। अनुच्छेद 148 CAG की नियुक्ति, शपथ और सेवा की शर्तों से संबंधित है। अनुच्छेद एक सौ उनचास भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों और शक्तियों से संबंधित है। अनुच्छेद 150 कहता है कि संघ और राज्यों को खातों का विवरण राष्ट्रपति के अनुसार CAG की सलाह पर रखना होगा। अनुच्छेद एक सौ इक्यावन कहता है कि संघ के खातों से संबंधित CAG की रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी जाएगी, जो संसद के प्रत्येक सदन के पटल पर रखी जाएगी। संसद के सदस्य कहने का मतलब है कि राज्यसभा, लोकसभा की बात हो रही है। और किसी राज्य के लेखाओं के संबंध में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट राज्य के राज्य राज्य के राज्यपाल को प्रस्तुत की जाएगी और जो उन्हें राज्य के विधानमंडल के समक्ष रखेगा। और फिर आप देखेंगे अनुच्छेद दो सौ उन्यासी शुद्ध आय की गणना CAG द्वारा प्रमाणित की जाती है और जिसका प्रमाण पत्र अंतिम माना जाता है। तीसरी अनुसूची की बात करें तो भारत के संविधान की तीसरी अनुसूची की धारा चार भारत के CAG और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों द्वारा पदभार ग्रहण के समय ली जाने वाली शपथ का प्रावधान करती है। छठी अनुसूची क्या कहती है? इस अनुसूची के अनुसार जिला परिषद या क्षेत्रीय परिषद के खातों को राष्ट्रपति की अनुमति के साथ ही CAG द्वारा अनुमोदित प्रारूप के अनुसार रखा जाना चाहिए। और इन निकायों के खातों का लेखा जोखा इस तरह से करना होगा कि जिस जिस प्रकार CAG उचित समझता है, और ऐसे खातों से संबंधित रिपोर्ट राज्यपाल को प्रस्तुत की जाएगी जो विधानमंडल के समक्ष रखी जाती है। अगर हम लोग CAG की स्वायत्तता की बात करें तो CAG की स्वतंत्रता की सुरक्षा के लिए संविधान में कई प्रावधान किए गए हैं। CAG राष्ट्रपति की सील और वारंट द्वारा नियुक्त किया जाता है। अगर आपसे पूछे कि भारत का कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल। कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। कौन? राष्ट्रपति करता है। और इनका कार्यकाल छह साल या फिर पैंसठ वर्ष की आयु, जो दोनों में से जो भी पहले हो। यानी कि यहाँ कहने का मतलब ये होता है कि मान लीजिए कि आपकी उम्र पचास साल है, आपको CAG बना दिया जाता है, CAG बना दिया जाता है, तो पचास से आप लोग जैसे ही छह साल का कार्यकाल पूरा करेंगे छप्पन साल के हो जाएंगे, यानी कि आप लोग आराम से अपना कार्यकाल पूरा कर पाएंगे। मान लीजिए किसी की नियुक्ति तिरसठ साल की उम्र में होती है और आप देखें दो साल के बाद ही उसका कार्यकाल पूरा हो जाएगा, क्योंकि वो पैंसठ साल का हो जाएगा, उसे अपने पद से इस्तीफा देना पड़ेगा, पद छोड़ना पड़ेगा, तो उसी की जो भी पहले हो। CAG को राष्ट्रपति द्वारा केवल संविधान में दर्ज प्रक्रिया के अनुसार हटाया जा सकता है, जो कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के तरीके के समान है। एक बार CAG के पद से सेवानिवृत्त होने, इस्तीफा देने के बाद वह भारत सरकार या किसी भी राज्य सरकार के अधीन किसी भी कार्यालय पर पदभार नहीं ले सकता है। यानी कि कहने का मतलब है कि अगर एक बार CAG का पद छोड़ दिया, इस्तीफा दे दिया, सेवानिवृत्त हो गया, तो उसे कहीं और राज्य सरकार में और भारत सरकार में कोई रोजगार नहीं मिलेगा। CAG भारत में सरकार की लोकतांत्रिक व्यवस्था की एक कड़ी है और अन्य कड़ियों कड़ियों में सर्वोच्च न्यायालय, चुनाव आयोग और संघ लोक सेवा आयोग शामिल है। कोई भी मंत्री संसद में CAG का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता है और CAG का वेतन आप देखेंगे और अन्य सेवा शर्तें नियुक्ति के बाद कम नहीं की जा सकती हैं और उसकी प्रशासनिक शक्तियों और भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा विभाग में सेवारत अधिकारियों की सेवा शर्तें राष्ट्रपति द्वारा उससे परामर्श के बाद ही निर्धारित की जाती हैं। और CAG के कार्यालय का प्रशासनिक व्यय, जिसमें सभी वेतन भत्ते और पेंशन शामिल हैं, भारत की संचित निधि पर भारित होते हैं, जिन पर संसद में मतदान नहीं हो सकता है। ठीक है, अगर हम लोग CAG की कार्य और शक्तियों की बात करें तो CAG को विभिन्न स्रोतों से ऑडिट करने के अधिकार प्राप्त हैं, जैसे संविधान का अनुच्छेद 148 से लेकर एक सौ इक्यावन, नियंत्रक लेखा, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कर्तव्य शक्तियां, सेवा की शर्तों अधिनियम 1971 के तहत कुछ महत्वपूर्ण निर्णय भी हैं, भारत सरकार के निर्देश भी हैं, लेखा और लेखा परीक्षा विनिमय अधिनियम विनिमय विनियम 2017 भी इसमें शामिल है। और CAG भारत की संचित निधि और प्रत्येक राज्य केंद्र शासित प्रदेश जिसकी विधानसभा होती है कि संचित निधि से संबंधित खातों के सभी प्रकार के खर्चों का परीक्षण भी करता है। और भारत की आकस्मिक निधि और भारत के सार्वजनिक खाते के साथ साथ प्रत्येक राज्य की आकस्मिक निधि और सार्वजनिक खाते से होने वाले सभी खर्चों का परीक्षण भी करता है। केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के किसी भी विभाग के सभी ट्रेडिंग, विनिर्माण, लाभ हानि खातों, बैलेंस शीट और अन्य अतिरिक्त खातों का ऑडिट भी करता है। और संबंधित कानूनों द्वारा आवश्यक होने पर वह केंद्र या राज्य के रा, राज्यों के राजस्व से वित्त पोषित होने वाले सभी निकायों, प्राधिकारों, करणों और सरकारी कंपनियों, निगमों और निकायों की आय व्यय का परीक्षण भी करता है। और राष्ट्रपति या राज्यपाल द्वारा अनुशंसित किए जाने पर किसी अन्य प्राधिकरण के खातों का ऑडिट भी करता है, जैसे कोई स्थानीय निकाय। केंद्र और राज्यों के खाते जिस प्रारूप में रखे जाएंगे उसके संबंध में राष्ट्रपति को सलाह भी देता है।
केंद्र के खातों से संबंधित अपनी ऑडिट रिपोर्ट को राष्ट्रपति को सौंपता है, जो संसद के दोनों सदनों के पटल पर रखती है। और किसी राज्य के खातों से संबंधित आप देखेंगे कि अपनी ऑडिट रिपोर्ट राज्यपाल को सौंपता है, जो राज्यपाल राज्य के विधानमंडल के समक्ष रखी जाती है। और संसद की लोक लेखा समिति के मार्गदर्शक, मित्र और सलाहकार के रूप में भी काम करता है CAG. CAG और लोक लेखा समिति की अगर हम लोग बात करें तो लोक लेखा समिति लोक लेखा समिति भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत गठित एक स्थायी संसदीय समिति है और CAG की ऑडिट रिपोर्ट केंद्र और राज्य में लोक लेखा समिति को सौंपी जाती है। विनियोग खातों, वित्त खातों और सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों पर ऑडिट रिपोर्ट की जांच लोक लेखा समिति द्वारा की जाती है। केंद्रीय स्तर पर इन रिपोर्टों को CAG द्वारा राष्ट्रपति को प्रस्तुत किया जाता है, जो संसद के दोनों सदनों के पटल पर रखी जाती है। और CAG सबसे जरूरी मामलों में मामलों की एक सूची तैयार करके लोक लेखा समिति को सौंपता है। और CAG कभी-कभी राजनेताओं और सरकारी अधिकारियों के विचारों की व्याख्या और अनुवाद भी करता है। और CAG यह भी देखता है कि उसके द्वारा प्रस्तावित सुधारात्मक कार्रवाई की गई है या नहीं, या यदि नहीं तो वह मामले को लोक लेखा समिति के पास भेज देता है, जो मामले पर आवश्यक कार्रवाई करती है। तो ये पूरी कहानी है CAG की, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की। तो आप लोग याद रखिएगा, अनुच्छेद 148 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। और आप देखेंगे कि इसके कार्यकाल की अवधि किस कितनी बात की गई, छह साल, छह वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी पहले हो। और इसका हेडक्वार्टर आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। वर्तमान में कौन है, जब आप लोग ये क्लास देख रहे हैं उस समय आप लोग बताइएगा, ठीक है।